तो दोस्तों आज की हमारी इस मूवी का नाम है दम मदर्स मिल्ग जो की एक साइकोलोजिकल होरर थ्रिलर मूवी है जिसमें एक उनिवर्सिटी प्रोफेसर एक लड़की को किड्नेप कर लेता है लेकिन क्यूं ये जानेंगे हम आगे वीडियो में तो चलिए वीडियो मूवी के शुरू होते ही हम देखते हैं कि एक आदमी अपना ब्रेकवस्ट बना कर खा रहा है और फिर वो उसे खत्म करके एक रूम में जाता है जहां पर एक लड़की बंदी हुई थी और फिर वो उसे बॉक्स में बंद करके वहां के सफाई करता है यानि कि ये लड़की अब मर चुकी थी इस आदमी का नाम था क्लॉड जो की एक यूनिर्सिटी में बायलोजी का टीचर था क्लॉड की नजर अपने लेक्चर में भी लड़कियों के बॉड़ी पार्ट्स पर जाती थी जिसे ये गल्स भी नोटिस कर लेती है जब क्लॉड अपने घर पर होता है जब क्लॉड अपने घर पर होता है तब भी वो ब्रेस्ट फीडिंग के वीडियो देखता रहता है फिर सीन चेंज होता है और यहां एक लेडी अपने बच्चे को अपनी छोटी बेहन कीम के पास छोड़कर रनिंग के लिए जली जाती है जिसके कुछ समय के बाद कीम उस डाल कर ले जाता है और कीम की सिस्टर का बेबी वही पर अकेला था गार्डन में कीम को घर लाकर क्लॉड उसके हाथ पे और मुझ खोलता है तो कीम उससे बच्चे के बार में पूछती है और यहीं से क्लॉड को ये पता चलता है कि वो बच्चा कीम का नहीं है जबकि क्लॉ क्लॉड के जाने के बाद में किम अपने आपको छुड़वाने की कोशिश करती है लेकिन वो एक मजबूत चेन से मदी हुई थी फिर नेक्स्ट डे जब कीम की नीद खुलती है तो क्लॉड उसके लिए ब्रेकवास लाता है और किम उससे यहाँ पर लाने का कारण पूछती है जिस पर वो उसे एक अजीब सा रिजन बताता है उससे किड्नेप करने का क्लॉड कीम से कहता है कि वो उसे यहाँ पर उसकी नरीशिंग मदर बनाने के लिए लाया है मतलब कि वो उसे यहाँ पर ब्रेस्ट फीडिंग के लिए लाया है लेकिन कीम अभी तक मा नहीं बनी थी जिसके बाद में क्लोड कीम से थोड़ी बाते करता है और उसकी डेटेल्स लेता है चूकि कीम को अब यहीपर रहना था कीम को यह पता चल गया था कि वो पहली लडकी नहीं है जो कि यहाँ पर आई है जिससे क्लोड मार चुका है और अब किम ये जानने के बाद में बहुत ज़्यादा डरी हुई थी कि क्लॉड उसे न मार दे जिसे सुनने के बाद में क्लॉड किम से वादा करता है कि वो उसे कोई नुकसान नहीं पोचाएगा और वो उसे एक दिन छोड़ देगा क्लॉड किम को ब्रेकफस्ट खाने के लिए देता है लेकिन किम उसे नहीं खाती जिसके बाद में वो किम के फिर से हाथ और मुँ को बांद देता है क्योंकि वो अब जो उसके साथ में करने जा रहा था वो किम को बिल्कुल भी पसंद नहीं आता क्लोड कीम को दिवार के साहरे बांध कर उसके ब्रेस्ट की मसाज करता है लेकिन कीम चाकर भी कुछ नहीं कर पा रही थी कीम लिटरेचर के पड़ाई कर रही थी और वो एक नौवल लिखना चाहती थी और क्लोड उसे लिखने के लिए नोटबूक और पेन लाकर दे देता है फिर वो कीम को यह बताता है कि उसकी बहन का बच्चा सही सलामत अपने घर पर पहुँच गया है और ये सुनने के बार में कीम थोले रिलेक्स फिल करती है शाम को क्लॉड डिनर के समय किम को खानने के लिए एक स्पेशल टाइप का लिवर आफर करता है जिसे किम नहीं खाती और ये देखकर क्लॉड को गुस्सा आ जाता है वो किम को वापस उसके बेट से बान देता है और वो उसके सामने कई अलग-अलग तरीकी डिशेज मजे ले लेकर खान लगता है किम दो-तिन दिनों से भुकी थी और क्लॉड को खाता हुआ देखकर उसका मन मचल रहा था लेकिन क्लॉड उसे एक स्पेशल टाइप की डिशे खिलाना चाता था काफी देर तक ऐसा ही चलता है और फिर कीम क्लॉड से कहती है कि वो वो सब कुछ खाने को तयार है जो कि क्लॉड उसे खिलाना चाता है क्लॉड चेक करने के लिए लिवर से बनी उसी डिश को जमीन पर फेक देता है जिसे कीम खाने के लिए दोडती है और कीम को इसा जानुर जैसा खाता हुआ देखकर क्लॉड उसे दूसरी प्लेट में वही डिश खाने को देता है और फिर अगले दिन क्लॉड ये देखता है कि कीम को लिखने से ज़ादा sketching में interest है और वो उसे drawing pad और crayons लाकर दे देता है जिससे की कीम बस यही लिखती है I will kill you और उसे रंगों से छुपा देती है क्लॉड को breast feeding करनी थी और वो अनजाने में एक वारी लड़की को उठा कर ले आया था जो की breast milk डेवलप नहीं कर सकती थी और इसलिए क्लॉड उसे artificial तरीके से breast milk को डेवलप कराना चाहता था कीम क्लॉड से कहती है कि अगर ऐसा नहीं हुआ तो वो क्या करेगा जिस पर क्लॉड उसे कहता है कि वो उसे steroid देकर उसके hormones डेवलप करवाएगा और अगर ये सब भी काम नहीं आया तो pregnancy इसका last option होगा कीम अक्सर ड्राइंग में यही लिखती थी कि I will kill क्लॉड ताकि उसे ये याद रहे कि वो यहां से केसे निकल सकती है तब ही क्लॉड उसके ड्राइंग चेक करता है और कीम उसे रंगों से चुपा कर एक सूरज की डिजाइन बना देती है वो क्लॉड से कहती है कि ये एक सूरज है और उसे देखकर उसे सूरज की याद आती है क्योंकि उसना सूरज के दिनों से नहीं देखा है और फिर क्लॉड उस ड्राइंग को दिवार पर ही टांग देता है किम यहां से बाहर निकलने की प्लानिंग करती है और खुद को एक्सेसाइस करके फिजिकली स्टॉंग भी बनाती है कब उसे किसके जरूत पड़ जाए क्लाड किम को बस कपले चेंज करते टाइम ही खोलता था जब वो पूरी तरह से आजात होती थी और किम इसको नोटिस कर लेती है फिर क्लाड किम को सुरज दिखाने पहली बार बाहर लेकर जाता है और वो उसे ही बताता है कि बच्पन में उसके पिता उसकी माँ को छोड़ कर चले गए और उसकी माँ अलकोहॉलिक हो गई फिर एक दिन जब उसकी माँ बहुत ज़्यादा ड्रंक थी तो क्लाड से गलती से उसके घर में आग लग गई वो अपनी माम को बचाने के लिए उसे उठा रहा था लेकिन उसकी माम बहुत ज़्यादा नशे में थी और वो अपनी नीन से नहीं जाक पाई क्लाड तो बच गया लेकिन उसकी माँ आग में जल कर उसी घर में मर गई फिर एक दिन क्लाड कीम के पास आता है रूम में एक बड़े से इंग्जेक्शन में अपने सीमन को लेकर जिससे की वो कीम को प्रेगनेंट कर सके कीम क्लाड को ऐसा करने के लिए मना करती है और वो उससे कहती है कि वो सिर्फ ब्रेस्ट फीडिंग के लिए इतना नीचे गिर सकता है वो ये सब किसी बाजारू ओरत से भी करवा सकता है उसे कई सारे पेसे दे कर जिसके जवाब में वो ये कहता है कि वो ये सब कुछ ट्राइ कर चुका है लेकिन उसे satisfaction नहीं मिला और अगर कीम ये सब करने के लिए मना करती है तो वो खुद उसे जबरदस्ती pregnant करेगा कीम को ये पता था कि क्लॉट थोड़ा संकी है और वो अपनी बात मनवाने के लिए उसे मार भी सकता है और फिर finally कीम उस injection से क्लॉट के सीमन को inject करती है जिससे कि वो pregnant हो सके कीम अप क्लॉट के साथ में थोड़ा थोड़ो कॉपरेट कर रही थी और फिर एक दिन क्लॉट बहुत ज़्यादा ड्रिंक करके आता है और कीम को अपनी फिलिंग्स बताता है कि वो अकसर उसके सपनों में आती है जो की उसे सोने नहीं देते हैं और वो कीम से प्यार भी करने लगा है ये सीन यहें पर कट हो जाता है और फिर कुछ दिनों तक ऐसे ही चलता है और फिर एक दिन कीम क्लॉट से आईस क्रीम और आचार खाने के लिए मांगती है क्लॉट समझ जाता है कि वो प्रेगनेट है और मनी मन खुश होता है क्लॉट मार्केट से आईस क्रीम और अचार के साथ साथ कीम के लिए मेकप की केट और उसके लिए एक बहुत ज़्यादा खुबसूरत ड्रेस भी लेकर आता है लेकिन कीम उससे केती है कि वो उस ड्रेस को तब ही पेनेगी जब वो उसके लिए एक बड़ा सा आईना लेकर आये उसे देखने के लिए क्लॉट कीम के सारी डिमांड को पूरी कर देता है और फिर एक दिन दोनों साथ में बेटकर डिनर करते हैं क्लॉट कीम के लिए मेंगी मेंगी वाइन्स लेकर आया था लेकिन कीम बस कम्या निकाल रही थी और क्लॉट केता है कि वो उसके लिए इतना सब कर रहा है जबकि वो उसे मानना चाती है क्योंकि वो उसकी ड्रॉइंग वाले मेसेज को पढ़ चुका है क्लॉड कीम से अब प्यार करने लगा था लेकिन कीम को घर जाना था अपनी फैमिली के पास में क्लॉड आगे ये कहता है कि उसे कीम को यहाँ पर नहीं लाना था और उसके पास बस एक तरीका है इन सब चीजों से चुटकारा पाने का सीन यही पर कट होता है और हम देखते हैं कि क्लॉड को अकसर बूरे सपने आते हैं जिसमें वह खुद को अपनी मा के साथ में देखता है ब्रेस्ट फीडिंग करते हुए लेकिन अब उसके सपनों में उसकी मा के साथ साथ किम भी आने लगी है जो कि उसे सिडियूस करती है क्लॉड अपने सपनों से तंग आकर आदी रात को अपनी नीन से उठता है और वो सीधा कीम के कमरे में जाकर उसे दिवार के साहरे बान देता है और उसके ब्रेट से दूथ पीने की कोशिश करता है लेकिन कीम के ब्रेस्ट अभी भी मिलके को डेवलप नहीं कर रहे थे और गुसे में आकर क्लॉड कीम के ब्रेस्ट पर दाद गड़ा देता है और वहा का मास काट कर निकाल देता है जिससे की कीम को बहुत ज़्यदा दर्द महसूस होता है और वो दर्द के मारे बहुत जोड़ जोड़ से चिलाती है और फिर क्लॉड को बाद में अपने किये पर बहुत ज़्यादा दुख होता है लेकिन अब कुछ भी नहीं किया जा सकता फिर सीन चेंज होता है और हम देखने है कि किम बेटी हुई थी और उसके ब्रेस्ट पर बेंडेजस लेगी हुई थी और किम के गाओ अब थोड़े ठीक थे लेकिन वो अभी भी शौक में थी और उसे ये डर था कि क्लॉड उसे कभी भी मार देगा फिर एक दिन क्लॉड अपने फ्रेंड डेविड के साथ में दो दिनों के लिए टाउन से बाहर जा रहा था एक मेच को देखने के लिए और किम क्लॉड के जाने से पहले डिनर में एक स्टेक की मांग करती है क्योंकि मीट के स्टेक में एक बड़ी सी हड़ी होती है फिर क्लॉड कीम को डिनर में स्टेक देकर चला जाता है जिसे कीम जल्दी जल्दी साफ करती है और बड़ी वाली हड़ी को निकाल लेती है क्लॉड को मारने के लिए और फिर Claude जब वापस से कीम के कमरे में आता है तो कीम उस बड़ी सी हड़ी से Claude की गरदन पर हमला कर देती है जिससे की Claude गहल हो जाता है Claude जल्दी से कीचन में जाकर अपने गले पर बेंडेजस लगाता है और उसे वहाँ पर वो सब याद आता है जो की उसने कीम के लिए किया जिसके बार में Claude कीचन से एक बड़ी से चाकू को निकालता है और यहाँ पर हम देखते हैं कि डेविड Claude को लेने के लिए आया था और अंदर Claude मरा हुआ पड़ा था Claude ने खुद का गला काटकर अपने आपको मार लिया था और अंदर कीम बस चिलाए जा रही थी फिर मूवी के आखरी सीन में हम यह देखते हैं कि कीम अपने घर पर है अपनी सिस्टर के साथ में और वो थोड़ा डिस्टरब लग रही थी जिसके बार में यह मूवी यही पर एंड हो जाती है तो गाइज मूवी बेस्ट है एक साइकोपाथ आदमी Claude के उपर जिसने अपने बचपन में अपने मा और बाप दोनों को खो दिया लेकिन उसके बड़े होने तक उसे यह लगता था कि उसे ब्रेस्ट फीडिंग की जरूरत थे Claude की यह बीमारी बस mentally थी उसे यह लगता था कि ब्रेस्ट फीडिंग से उसके सपने बंद हो जाएंगे और वो इसलिए पार्क से कीम को पकड़ कर लाया था क्योंकि वो एक बच्चे को घुमा रही थी लेकिन Claude को बार में पता चलता है कि वो बच्चा उसका नहीं है और वो उसे आर्टिफिचली तरीके से प्रेगनेंट करने की कोशिश करता है ताकि कीम उसे ब्रेस्ट फीडिंग करवा सके दोस्तो आपको ब्रेस्ट फीडिंग सुनकर अजीब लग रहा होगा लेकिन मैं आपको ये बता दू कि कई कंट्रीज में ब्रेस्ट मिलको बेचा जाता है और कई सारी places पर तो direct breast से feed करने के लिए लोग कई सारे पेसे भी देते हैं और औरते खुद अपनी मर्जी से अपने breast feed करवाती है आपका इस बारे में क्या मानना है comment करके बताईएगा तो दोस्तो आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही वीडियो पसंद आया हो तो like करे, comment करे और अगर आप channel पर नए हैं तो channel को subscribe कर लिजेगा क्योंकि बहुत सारे वीडियो जल्दी आने वाले हैं